गाइज आज हम लोग Indian bike driving 3d में बनने जा रहे हैं इंडिया का सुपर हीरो KRISH. और KRISH बनने के बाद हमारे अंदर बहुत सारे शक्तियाँ आ जाती है और शक्तियाँ आने के बाद हम इस आसमान में उड़ सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन KRISH बनना उतना आसान भी नहीं है, हमें कुछ मिशंस कंप्लीट करना होगा और वो मिशंस हमारे आर जी एस टूल में आएंगे। अगर हम उन मिशंस को कंप्लीट कर पाएंगे तो हम KRISH बन जाएंगे। तो पहला मिशन आ चुका है जो कि है jump out of the plane. इसका मतलब हमें एरोप्लेन को ढूंढना होगा और एरोप्लेन से नीचे गिरना होगा और नीचे कूदने के बाद हमारे अंदर शायद KRISH की उड़ने वाली शक्ति आ जाती है। इसीलिए मैं जा रहा हूँ एयरपोर्ट में, क्योंकि एयरपोर्ट में ही एरोप्लेन मिलने वाला है। ओके, तो मैं अभी एयरपोर्ट में आ गया हूँ, सामने एक एरोप्लेन भी है। चलो अभी मैं इस एरोप्लेन में जाता हूँ और इस एरोप्लेन से नीचे कूदने वाला हूँ। सबसे पहले इस एरोप्लेन में बैठता हूँ और इस एरोप्लेन को उड़ाता हूँ आसमान में। और इस एरोप्लेन को उड़ाने के बाद मैं इस एरोप्लेन को बहुत ऊपर आसमान में ले जाने वाला हूँ और वहाँ से कूदने वाला हूँ। और इसके बाद हमारा फर्स्ट मिशन कंप्लीट हो जाएगा और बहुत सारे बाकी मिशंस भी आने वाले हैं। अगर हम उन मिशंस को कंप्लीट करेंगे तो हम KRISH बन जाएंगे। तो अभी मैं बहुत ऊपर आ चुका हूँ इस आसमान में ये एरोप्लेन लेके। अब मैं यहाँ से कूदने वाला हूँ। तो मैं यहाँ से कूद गया हूँ, शायद मैं ज़िंदा बच भी जाऊँगा या फिर नहीं बचूँगा, मुझे कुछ आइडिया नहीं। मैं बहुत ऊपर से नीचे गिर रहा हूँ और नीचे गिरने के बाद हमारा, हमारे लिए अगला मिशन अनलॉक हो जाएगा और वो मिशन भी हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं और किसी भी हाल में हम KRISH बनने वाले हैं। तो हमारा फर्स्ट मिशन कंप्लीट हो चुका है और अब हमारा सेकंड मिशन भी आ चुका है जो कि है किल द डायनासोर्स. अभी हमें ड-, जरासिक पार्क में जाना होगा और वहाँ पे जाके डायनासोर्स को मारना होगा। सामने से एक गाड़ी आ रही है, इसका गाड़ी मैं छीन लेता हूँ इससे और जरासिक पार्क के लिए निकल लेता हूँ और जरासिक पार्क में जाके कुछ डायनासोर्स को मार लेता हूँ। शायद इससे भी कुछ हेल्प होगा हमारे, हमको KRISH बनने के लिए। एक डायनासोर मिल गया है, इसको मैं दो तीन आरपीजी मारता हूँ और इसके बाद ये मर जाएगा। मुझे शायद एक ही डायनासोर को मारना चाहिए या फिर बाकी डायनासोर को भी मारना चाहिए, मुझे नहीं पता। सामने एक और डायनासोर भी दिख गया है, इसको भी मारता हूँ। पहले वाले डायनासोर ने तो मेरे ऊपर अटैक नहीं किया था, लेकिन ये मेरे तरफ आ रहा है, इसलिए मैं इसको जल्दी से मारता हूँ, वरना मैं KRISH बनने से पहले ही मर जाऊँगा। तो इसको भी मैंने मार दिया है। अब मैं यहाँ से निकल लेता हूँ और हमारे लिए नेक्स्ट मिशन भी आ चुका है, किल टेन थाउजेंड ज़ॉम्बीज़। शायद ये टेन थाउजेंड ही होंगे या फिर वन मिलियन होंगे। तो मैं ज़ॉम्बीज़ को मारने के लिए एयरपोर्ट में आ गया हूँ और यहीं पर है वन मिलियन ज़ॉम्बीज़। और इन सभी के सभी ज़ॉम्बी को मारने के बाद हमारा नेक्स्ट मिशन भी कंप्लीट हो जाएगा और शायद से हम KRISH भी बन जाएंगे। अभी मैं बहुत सारे आरपीजी चलाता हूँ और सारे के सारे ज़ॉम्बीज़ को मारता हूँ।
तो अभी सारे के सारे ज़ॉम्बीज़ को मैंने मार दिया है, लेकिन बाकी मिशंस भी मेरे लिए नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब मैं KRISH बन जाऊंगा। वेट करते करते अभी तो रात ही हो चुका है, लेकिन अभी तक KRISH नहीं बना। अभी मैं सोने के लिए जाता हूँ, शायद मैं कल तक KRISH बन जाऊँगा। अभी तो मैं बहुत थक भी चुका हूँ। अगर मैं KRISH बन भी जाता हूँ तो मैं नहीं उड़ पाऊँगा, इसलिए मैं अपने घर में जाके सो जाता हूँ। तो अगला दिन मैं जल्दी उठ गया, लेकिन अभी तक मैं KRISH नहीं बना। लेकिन सामने एक कौन है, जादू आ गया। शायद ये हमें, ये जादू ही हमें KRISH का पावर देगा। ओके, तो जादू पता नहीं कहाँ से आ गया और ये जादू हमें कुछ बता रहा है शायद, और ये जादू हमें शक्ति देगा और उसके बाद हम KRISH बन जाएंगे। अभी वो जादू गायब हो गया है। उसने बोला है कि अगर हम धूप में खड़े होंगे तो हम KRISH बन जाएंगे। इसी के साथ अगर कुछ देर तक धूप में खड़े होने के बाद मैं एक KRISH बन चुका हूँ और KRISH बन के अब मैं आसमान में उड़ने वाला हूँ। अभी मैं बहुत भाग रहा हूँ, बहुत जल्दी जल्दी KRISH बन के। पता नहीं मेरे अंदर इतनी स्पीड कहाँ से आ गई है। बहुत मज़ा आ रहा है, मैं बहुत जल्दी जल्दी भाग रहा हूँ और KRISH बनने के बाद मैं आसमान में भी उड़ने वाला हूँ। ये देखो मेरा पीओवी, मैं इस तरीके से इतने फास्ट उड़ पा रहा हूँ KRISH बन के। और KRISH बन के मैं शहर से ऊपर भी उड़ पा रहा हूँ। मेरे लिए अब उड़ना बहुत आसान हो गया है। मैं यहाँ से वहाँ बहुत आसानी से जा सकता हूँ। मेरे लिए अब मुझे उड़ने के लिए जेट पैक या एरोप्लेन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली और मैं KRISH बन के आसमान में भाग भी सकता हूँ।